अब अच्छों बहुत बहुत नमस्कार और आज मैं आपके सामने आया हूँ तो कुछ बात करने के लिए आया हूँगा और जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि आज मैंने टी-शेट नहीं बेनी है और आज मैं पहनूगा भी नहीं वह इसलिए क्योंकि इस टी-शेट की ना मेरे करियर में बहुत इंपोर्डेंस है और ये जो लोगों आप देख रहे हो ना पीछे ये सिर्फ लोगों नहीं है ये मेरे दिल की बात है और ये बात करने हम इसलिए आये हैं यहां पर आप बोलों सर आप क्यों आ रहे हो सामने तो हम ये बात इसलिए करने आ रहे हैं कि भाई खून पसीना हमने भी लगाया है हमने भी मेहनत किये हमने भी दिन और रात एक किये हैं हमने भी बहुत राते जागी हैं और यह राते जागी हैं आप लोगों के लिए तो इतनी सारी मेहनत और यह सब करने के बाद जब आप ग्रो करते हो ना बढ़ते हो आगे तो लोग आपसे जलते हैं लोग यह सोचते हैं कि मैं क्यों नहीं आज भी आगर मैं यह वीडियो यहां पीड़ लूगो अरे अब मैं क्या ही बोलू यार सीधे नाम लेने पर आना पड़ेगा तभी तो आप लोगो सच पता चलेगा सच कैसे बता चलेगा तो वो नाम है अड़ा 247 कि जब कुछ से कुछ नहीं कर पाए आगे तोड़ने में टीचर को लूग बंगे पैसा कमाओंगे जीबन में क्या आके बड़ोगे पैसे से काफी चीजा आसान हो जाती है सब कुछ नहीं है पैसा लेकिन आसान जरूर हो जाएंगी तीन पांच-पांच-पांच करोड़ का एडवांस देते हो आप लोगों को कि भरगला आते हो लोगों को भैए अगर आपको कोई चीज श्टार्ड करनी है जैसे सबस्कुर्ण मैं हूँ मैं बात करके जाओंगा अलग सर से कि मेरा मन है कि अब मैं कुछ अपना अलग करूं क्योंकि मेरी फॉर्ट प्रोसेस अलग है मैं अब इस तरीके से चीजों को हो रहे हो रहे ह시면 act में यह सकना कर सकता हूं दिशक्राइब करों कि सब मैं आप आप के साथ continues नहीं कर सकता अब आप रास्ता दिखाए हमें कि मैं तरीगे से आगे बढ़ू मं nego कि भाई । यो हमने जॉइन किया था तो किसी सोचके किसा जोइन किया था ना कोई विजन था हमारा तो अगर कभी विजन हमारा चेंज लग रहा है आपको जैसा लोगों को लग रहा है कि नहीं बदल गया ऐसा कुछ नहीं है लेकिन आपको लग रहा है ऐसा कि विजन बदल गया है तो ठीक है ना अब अलग करो अपना करो पीचरों सर आप बेस्ट बाटनी पढ़ाते हो बेस्ट जूमाजी पढ़ाते हो बैस्त केमिस्टरी पढ़ाते हो प्टमेट्स पढ़ाते हो लिए तो अपना करो ना और बच्चों के लिए अच्छा सूचते हैं करो भाई हम कोई मना नहीं है करो हो सकता है कि इन फ्यूचर में भी कुछ अपना करूं लेकिन मैं कभी ऐसा काम नहीं करूंगा कि कि किसी से करोड़ो रुपए एडवांस उठा के रखलू और बोलूं कि अब और evolution हो गया अब यह हो गया वह हो गया अ किया हो गया कुछ दें हुआ है अग्या बदल गया कुछ लिया कूब अब उस इसनन पर ग्रफ और आ जिसने मत बिल्ड किया है यह सब चीजे ऐप के साथ बिल्ड किया है उसने आपको हर चीज दी है ऐसी कोई चीज नहीं है जो आपने मांगी हो और वो उसने ना दी हो आप ऐसे इंसान पर क्वेश्चन मारक उठाओगे क्या सिर्फ व्यूज के लिए कि व्यूज आएंगे वीडियो वनेंगे और सब्सक्राइबर बढ़ेंगे फिर हम वेसे वी पी वस यह extraordinary निकाली देखना आप लोग कि कैसा रिवल्यूशन है यार लाव ना रिवल्यूशन मना थोड़ी है मैं तो कहा रहा हूं रिवल्यूशन टू पॉइंट वाना चाहिए लाओ लेकिन अपनी दम पे अड़ा की दम पे नहीं कि वो सिर्फ आपको पैसा दे रहे हैं इस चीज का नहीं कि आप पढ़ाओ वो पैसा इस चीज का दे रहे हैं कि पी डबलू को तोड़ो और जहां अड़्डा ने पैसे दिये इनको वहां से और दस पंदरा एट्टेक की कंपनियां चालू हो गई लोगों को फोन करने कि आप हमारे पास आ जाओक्या समय से तोड़ना चारे हो कि तोड़ना चारे हो कैसे तोड़ोगे यहां पे इसको कदम चल रही है उसको कोई खिला नहीं सकता के कुटने करेंगे ना महनत हमको मैं सथोरी हट रहा हूं यह沒有 कोई भी आज की लिभी में टीचर का मेरे टीमी पण है कि कल का ही वीडियो 9 गंटे एक पीड़वू के टीचर ने पढ़ाया है तुम्हें का बदल गया पीड़वू ऐसा हुआ है कि एक घंटे में खतम हो गया चैप्टर जो चैप्टर जितना टाइम डिजर्व करता उतना टीचर दे रहे हैं मैंनस से पढ़ा रहें टीचर यार का अलग सर के हाथ में है न तब तक आप एकदम निश्चिंत रहो आप उनी पर कुश्चन मार्ग उठा रहे हो जो इंसान तब नहीं बदला जब सब बदल रहे थे अब क्या बदलेगा अब क्या बदलेगा आपको यह समझ में नहीं आती और लोगों को लगता है कि बच्चे कि अपना सिस्टम बनाना एक दम सही है इसमें कहीं भी गलत नहीं है आपको लगता है कि आप अपने तरीके से सिस्टम बनाएंगे अपने तरीके से बच्चों को पढ़ाएंगे अपने तरीके से सब करेंगे अपनी एक कंपनी होनी चाहिए अपना सारा होना चाहिए करो न कोई मला नहीं है। लेकिन ये कोई तरीक नहीं होता है कि किसी से एड़वांस ले लो और पीड़व्लू को डिफेम कर दो क् tornar मुझे दर्द पता क्यों हो रहा है कि मैंने भी खून-पसी न दिया-इस को हो कि कि मुजब पता धर्द क्यों हो रहा क्योंकि मैंने भी खून पसीना दिया पीड़ा ल wipes और अगर और आप को यह लग रहा है कि आप बच्छों को भर्गरा जए यह आपके सब् chopped नहीं है या आपके सब्द नहीं है यार मैं intelligence ते मैं आपको बहुत अच्छर जानता ओं या आपके सब्सक्राइयन हैं सब्सक्राइब किसी और के हैं बोल आप रहे हो सब्सक्राइब कि सब्सक्राइब को तोड़के यह तो कि कुश्चन है अड़्डा वालों से क्या कर लोगे आप पीडवलू को तोड़के आप चला पाओगे नहीं वैसे भी आज की रेट में जो सिस्टम चला सकता है वो पीडवलू है यह कोई घमंड वाली वात नहीं है यह मैं दो से तीन साल पिछले जो जुड़ा हूं ना उसके साथ वो बैठते हैं उसकी समस्याओं का समाधान करते हैं उस इंसान पर कोश्चन मारक उठा रहे हो कि अब आप बोलोगे सर अलग सर क्यों नहीं आए इंसान बीमार भी होता है ना मुझे भी जुका में ऐसे तो है तरको कोविड हो रखा है और सर क्यों सफाइद है प्रफाइद है लिए सब चीजों में सफाइद देते रहें वह अपना काम ना करें बिल्ड ना करें चीजों को और किस ने ऐसा बोल दिया कि हम बिल्ड नहीं कर सकते तो जब हम यह सब कर सकते हैं तो हम करेंगे न और इसी लिए भई आप लोगों ने सपोर्ट भी तो इसल कि PW revolution ला रहा है हमारा भी सोच उन से मैच कर रहा है तो इसलिए जुड़ते हैं मैं भी इसलिए जुड़ा था और जितनी ज़्यादा जगया हमारा नाम होगा तो यार मेरे लिए कहने के लिए होगा ना कि मैं PW में काम कर रहा हूं मेरे पिताजी रानी्पूर में वैठेंगा चार लोग उनके घर आते हैं वात करते हैं ऑन वो मुझे फोन करते हैं कि यार पंकच बहुत बड़ी अगाम कर रहे हैं यहीं मेरे लिए खुशिगी बाद है इससे बड़ी खुशिगी वाद मेरे लीले नहीं जो और मेरे पूरे टीचंग करियर में मुझे नहीं मिला आज की रेड़ में अगर मैं पटना के किसी गाउं में चला जाओं आसपास और वहां खड़े हो जाओं तो वहां पर बच्चा मुझे जानता है यह कमाया है हमने और इसके लिए मैं पीड़बलू को थैंक्स भी बोलता हूं हम अगर खुद से करते तो वहां तक सायद नहीं पहुंच पाते आज की रेट में पीड़बलू जॉयन करने के लिए हजारों लोग लाइन में लगे हैं कि हमें पीड़बलू जॉयन करा दो यह हम सब ने मिल्ड कीया यह आपने और हमने मिल्ड कीया आप ऐसी छोड़़के चलेगे कि सिर सर वो तो बहुत बड़ी कंपनी मन गई है सर उसमें तो इतना पैसा आ रहा है यह आ रहा है मैं आपको सही वात बताओं मेरे पिताजी दस जार रुपए महीना कमाते थे लेकिन हमारी पॉकेट मनी दस रुपए या पंदर रुपए मिलती थी इसका यह थोड़ी है कि पिताजी चार बच्चों में जो है दस ज लगारं की दिखती नहीं आर्याम ठीव लकी में जो बात बोल रहा हूं ना जिनकी में है कि उन्पर अंको समझ में आ रहा होगा बहुत हैल्ड है और यह एल्प ऐसे नहीं होती है कि सो के लिए मन साफ होना चाहिए और क्या मतलब क्या हो जाएगा इससे अगर आप जिंदगी में थोड़ा ज्यादा कमाल होगे आप भाई सीधे सीधे बच्चों को बोल दो ना हमने अड़ा से पैसा लिया है हम अपना चलाएंगे बच्चा सपोर्ट करेगा क्या दिक्कत है उसमें आप अच्छे टीचर हो य लेकिन यह गलत चीज है कि डिफेम करके आप गलत कर रहे हैं डिफेम क्यों करना आप बच्चों को कि हमने अड़ा से इतना लिया था अब हम अपना सिस्टम बनाएंगे और हम आपके लिए बैस्ट लाएंगे खतम यह थोड़ी होता है कि भाई आप बोल लोगी नहीं हमें अपना खुद का कुछ करना है क्योंकि हमें रिवल्यूशन लाना है और फिर पीडवलू के पचास टीचर को तो फोन कर रहे हैं कि आजाओ आपको कितना चाहिए हम दिलवा देते हैं यह थोड़ी कोई लॉजिक होता है बनाओ ना यार सिस्टम बना थोड़ी है किसी चीज का अच्छा रहेगा बच्चों के लिए पीडवलू से भी कम फीज में पढ़ाओ यार कोई दिक्कत नहीं है अच्छा बढ़ाते हो बच्चों को फायदा होगा उससे लेकिन डिफेम करके मत करो डिफेम करके आज तक मैं सही बताओ ना मैं भली मेरे सब्दों से ऐसा लग अच्छा होगा कि नहीं यह थोड़ा ज्यादा बोला यह बोला लेकिन आज दिल की बात करना बहुत जरूरी है और सबको पता आप में दम है आप करो पड़ाओ आप अड़्डा के चक्क्र में काहें फस गए सर उनके चक्क्र में को अब अगर अपना खोलते बच्चों को बोल देते कि हम अपने तरीके से चीज़ें चलाना चाहते हैं पीडवलू से हमारा अलाइनमेंट नहीं हो पा र पड़ाओ यह थोड़ी होता है कि किसी से उठा लिया पैसा और फिर बोल लोगी यह और करोड़ ओरोपे तीन से पांच करोड़ के आस-पास तो एडवांस आया आपका जान तक मुझे पता चला है तो आप इतना पैसा आ गया है कहां यह सब रोटी दाल की बाते कर रहा है और फ्यूचर प्रटेक्शन कर देता हूं कि सर्वेस सर आएंगे अभी आदे तानन सर आएंगे अभी एमसम सर आएंगे अभी और भी कुछ लोग आएंगे अभी और कुछ इंडिया के सो कॉल्ड रिवलुशन वाले लोग जिन्नोंने आज तक सिलेवस कंप्लीट नहीं कर रहें ज्यादा टेंसल लेने वाली बात नहीं है पीड़ु ना बदला था ना बदलेगा कुछ लोग बस जलते हैं जलने की वज़य से उनके अंदर से एसे स्टेटमेंट निकल आते हैं कि बस पीड़ु तो खतम हो गया पीड़ु यह ओ गया पीडवलु वह गया अरे जब सिंगल आदमी खतम नहीं कर पाए तो आज की रेट में इतने सारे लोग जुड़े हों कैसे खतम हो जाएगा बच्चो यार खुद सोच लो अकेले आदमी को तो तुम खतम नहीं कर पाए उस समय भी आपको पता है ना 2016 से लेकर इतना लंबे समय तक इंसान अकेले खड़ा रह लोगों ने इतना उसको पैसा देने की कोशिस करी नहीं लिया भाई क्योंकि उनको पता था कि मुझे अपने तरीके से सिस्टम बनाना है तो आप भी वैसी करो ना अगर आपने कुछ सीखा है पिछले दो-तीन सालों में तो आप भी वैसी करो कोई मना नहीं है आप लाव र अभी अपने एक फैकल्टी थे उनके चाचा के लड़के का एड्मीशन कराना था मैंने बोला कि भाई ऐसे बैच में कराना जिसमें सरलोग हो मैंने खुद बोला कि अवाब ऐसे कर रहे है इसलिए मेरा आना जरूरी हैना क्योंकि मुझे भी आप पर भरुसा था और अभी भी है अभी बच्चों को सच बता दो हिसके बच्चों को सच बता दो कि मनना बच्चे इनकम टेक्स कर लेंगे पता सबको पता है इतने थोड़ी बच्चे और मेरा यह कि सब्सक्राइब भी कभी अगर अपना चालू करना चाहूंगा तो नहीं अलग सर से फैरवेल लेके जाओंगा मैं लड़के नहीं जाऊंगा का लड़ाई क्यों करें या जब सिस्टम ने हमें इतना कुछ दिया है इतना मतलब ी नाम कीया है सिस्टम ने हमारा अगर मैं इंडिविज्वल खड़ा होता ना नहीं उतना नाम हो हो पाता है ठीक है अच्छा पढ़ाते हैं बढ़िया करते हैं ठीक अच्छा कर लेंगे लेकिन जिस एक्स्पोनेंसियल ग्रोथ जो मिली है ना पिछले दो तीन साल में हम सब लोगों को जो स्टार्टिंग से लोग जुड़े थे अन बीटेवल है वो किसी प्लेटपॉंप ऐसा नहीं है पीडबलू के बच्चे इतना प्यार देते हैं इतना प्यार देते हैं कि मैं क्या बता हूं मतलब मेरे लिए तो बहुत मतलब ऐसा 180 डिग्र हम लोग को इतना उठाते हैं इसलिए हम लोगों को मेहनत करने का जज्वा मिल जाता है आप से कि यार मेहनत करें आज भी कर रहे हैं आगे भी करते रहेंगे जब तक हम अपने पैरों पर खड़े एं तब तक कि एक परसेंट भी सरमारी आपको कि कमेंट में देखें मैंने बच्चे अलक्सर कोई गाली दिये जा रहे हैं क्या मतलब क्या सोच रखा तुमने जो व्यक्ति आपके लिए सब कुछ कर रहा है है ऑनलाइन बैचिस के प्राइस वही है कोई बदले नहीं है और एडिशनल किया है कि सर लोगों ने बिल्ड किया है कि तो आप लोग इतना तो समझ जाओ यार कि ये सिर्फ और सिर्फ गेम है पीडबलू को तोड़ने के लिए साजिस रशी जा रही है इस संकल्प नहीं साजिस है कि अड़ा 247 ने बरगला दिया हम आपको इतना दे देंगे उतना दे देंगे हम आपको जीवन भरका पैसा एक बार में दे देंगे ऐसे थोड़ी होता है यार ऐसे ऐसे नहीं चलता है जीवन कि ऐसे तो बहुत करूलों के अफर तो मेरे पास आए हैं तो क्या मैं लेके बैठ जाओं क्या आप तो जीवन भरका पैसा आगया आप तो कुछ नहीं बच्चों को पढ़ाएंगे क्या करूं कि एक स्टेप बाइस्टेप ग्रोथ होती है उसको एंजॉय करना होता है हमें इतना पैसा आया मुझे भी दे दो क्योंकि मैं भी पढ़ा रहा हूं ऐसे नहीं होता ना कि पिताज इतना पैसा कमाते थे दस जार रुपए उसमें से हमें धाई जार थोड़ी मिलता था या हमको दस पीस रुपर मिलते थे तो और क्या तो वो सेव करके रखते थे ना कि तुम्हारी और भी खर्चे होंगे तुम्हें आगे बढ़ाएंगे तो तुम्हारी लिए एजुकेशन में और लगाना पड़ेगा तो हर एक लोगों की प्लानिंग होती है यार ऐसा थोड़ी होता है कि आज पैसा आया और दे दो अरे व अलग अलग प्रकार के खर्चे आप लोग इतने तो समझदार अलग प्रकार के खर्चे होते हैं यार तो बॉटम लाइन सिर्फ यह है कि आप लोग चिनकी बातों में आये हो गलत जगया आप फस गए हो कुछ चंद करोड रुपियों के लिए उन्होंने सिर्फ आसे पीडवलू को तोड़ा है और आने वाले समय में कई ऐसे लोग जुड़ेंगे जो बच्चों को जब पता चलेगा ना बच्चा बोलेगा कि यार ये गेम तो यार असली गेम तो यही था और मेरे इसी वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे कि सर आपकी भविस्तवानी सही है अरे जब हम लोग आये थे ना हम लोग सही बता रहा हूं हम लोग आये थे ना एक्स पर थे हम लोग आज हम 20 एक्स पर हैं कि मुझे तोहीं लगता कि पीडबलू ने कोई कमी रखी है कि कोई कमी रखी है और ऐसा मेरे साथ नहीं ऐसा मेरे साथ जितने भी लोग काम कर रहे हैं और जो आपके कहने पर नहीं गये हैं आपने खीचने की बहुत कोशिस की व कि यह नाम सत्तर से सौ भी हो सकते थे कि सोचो सत्तर से सौ लोग यह नाम हो सकते थे लेकिन वो नहीं है आज क्योंकि उन्होंने क्या चुना उन्होंने चुना पीडबलू क्योंकि उनको भरोसा है पीडबलू पर कि यार हम जो कर रहे हैं बच्चों के लिए बहुत अच्छा मिलना चाहिए आप कैसे एनालिसिस कर सकते हो कि नहीं मैं तो इतने का आदमी हूं मैं उतने का भाई बच्चों को पढ़ाने का काम है आपका जो आता है अदिस्टनल वो आदे दो मैंने दो भाई देखो हमेसा यही सोचा है आज तक आज तक जितने लोग मुझे जानते हैं ऐ कितना मैं अपने ऊपर confidence रखता हूं कि क्योंकि मुझे पता है वाई मैं क्यों आया था इस फील में पढ़ाने आया था भाई मिलता गया मिलता गया ले लिया हमने इसका ले थोड़ी होता है कि मैं अपना ही आकलन खुद कर लूँनी में तो इतने करोड का आदमी हो गया हू जो लोग वो भी मुझे सुनने होंगे आज इस वीडियो को सर मैंने आप से कभी नेगोशीशन नहीं किया क्यों करूं मैं आपने सोचा कि पंकच को इतना मिलना चाहिए ले लिया पंकच ने पंकच ने बढ़िया पड़ाया मसमझे से कि आज तक मैंने कभी नेगोशीसन नहीं किया यह मैं दम से बोल सकता हूँ आ और करना ही क्यों यार बढाने आय थे ना बच्चों को यायर पड़ाएंगे एतना भी कम नहीं मिलता है मालेक इतना कम नहीं मिलता है भाई टीक ठाग मिलता है ठीक ठाग से अच्छा मिलता है यार नियाओ आप ऐसे सोचने को तो मैं अपनी ग्रीड बढ़ा लूं कि नहीं मेरेवस्त इतना मिलना चीए लिनेट इतना देग रहा था हमको तो यह इतना देगा था लएले लेतए क कमा लेते बढ़ीया बैठते मस्त मज 채 से पॉय इसलिए S often में आया था कि स्ब्सक्राइब उन्होंने मुझे इसी खाया अगर मैं वजो यह सिखा दूँ अपने बच्चों को जो अभी देख रहे हैं मुझे कि मैं इस कोचिंग से उस कोचिंग में चला जाओं तो बच्चा मुझसे क्या सीखेगा वह टीचर का काम कंटेंट के लावा और भी चीज़े सिखाने का होता ना गुरू मानते हैं बच्चे हमें क्या सीखेगा बच्चा हमसे आज नहीं तो कल बच्चों को पता चली जाएगा कि आपने ऐसा क्यों किया क्या गरोगे फिर और मैं आज भी क्या नहीं भाई आपसे बहतर टीचर कोई नहीं है ना मेरी नजर में ना बच्चों की नजर में आप बैस्ट हो यार मैं आखों से आखे मिला के आपसे बात कर सकता हूँ आप बैस्ट हो और मैंने आपसे भी यह बोला है कि इसका मतलब यह नहीं ना कि बच्चों के इमोशन का फायदा उठाया जाए गलत चीज़ें बच्चों को बताई जाएं सच बोल दो यार सीधी सी बात हैं मैं जाता मैं जाता में बोलता कि भाई मैं अपना चालू करना चाहरा हूं ठीक यह बैचला उन्चोरा मेरा और बस चालू कर दो कि अगल दो इस नहीं करना है बच्चों को बच्चों का इमोशन ना बहुत अंदर तक है आप यह समझ नहीं रहे वाप उससे मोशन का फायदा उठा रहे हो कि बच्चे ना हमें मतलब हमारे लिए बच्चे जान दे सकते हैं मुझे यह पता है कि मैं भी तो मि प्यार करते ना जान दे सकते बच्चे और उन बच्चों को जब पता चलेगा कि आपने ऐसा क्यों किया यह पूरा गेम क्यों रचा गया पीडबलू को तोड़ा गया दस कंपनिया और लगी हुई है पीडबलू को तोड़ने में क्या मैंसे जाएगा बच्चों के पास स्टेग्राम भी बच्चे बोल रहा है क्या हुआ कि मैं बच्चों को बताना चाह रहा था पिछले दो-तीन दिन से लेकिन मैं बाहर था कहीं पर आज मैं वापस आयों तो मैंने का आज बताना बहुत जरूरी है सच सच होता है उसको नहीं बदल सकते अधीमी आवाज में भरे मन से बोला हुआ जूट कभी सच नहीं होता और चिला चिला के बोला गया सच कोई जूट नहीं बोल सकता जो दिल में है वही जुवान पर है और इससे ज़्यादा मेरे में खास बात नहीं है भली मेरी टोन आज बहुत टेज लग रही हो आप लोगों को लेकिन सच है ये मुझे भी बुरा लगा है इसलिए मैं बोल रहा हूँ ये और क्यों ना लगे यार बच्चों तुम खुदी बताओ क्यों बुरा ना लगे मुझे मैंने भी दिन्दाद मेहनत किये खड़ा करने में सिस्टम बनाने में क्यों बुरा ना लगे मुझे और आप ऐसे ही डिफेम करके निकल जाओगे आपको क्या लगता है कि पीडवलू पर हम कीचण उचाल देंगे तो हम अभी तक तो बहुत सही था सिस्टम अब एकदम से क्या हो गया यार देखो भाई कोई भी सिस्टम छोड़ना कोई बुरा नहीं है कभी भी गलत नहीं है आप उस सिस्टम का पार्ट थे आपने उसको बिल्ड किया था आप कह रहो कि बदल गया है बदला वो नहीं यह बदले आप हो तोना आपकी बदली है समीकरन आपके बदले है एडवांस बैंक में आपके आया है अकाउंट में वह बदल गया है लोगों ने बरगला दिया बरगला गए लिए फोड़ा सा बुद्धी और विवेक का इस्तमाल कर लेते सर कि वह अड़ा वाला आपसे क्यों करवा रहा है यह यह चीज मुझे समझ में आ गई थी आपको तो समझ में आई जात श्वाती है कि आप वसगाई जाल में अ सा necessarily कि बहुत बोड़े आई हवा अगया है जाने ह्यां कोई भी न हमारए पैसे नहीं उड़ाता के कोई भी हवां में पैसे नहीं अगए कि आप सभी लोगों को जो है तीन तीन चार चार पांच पांच करोड रुपे दे दिये वो चाहिए उसको पैसे किसी ने पैसा लगाया है आप पर आप से वसू लेगा बोलेगा बच्चे लाओ इसलिए आप यह सब काम कर रहे हो कि बच्चे आ जाए फिरी सीरीज आईगे यूट्यूब यूट्यूब पर विश्वाणी सब्सक्राइब यूट्यूब पर वसा बैचलांच होगा बोलोगे यह भी जुड़के यह भी जुड़के हमारी मुहिम में यह मुहिम नहीं साज साय आर जो उसने रची है आप फस गया उसमें किसार ऐसे ऐसे करेंगे अपन इस तरीके से बैचलांच करेंगे ऐसे करेंगे है कला तसर रिसी केस घूमने की उमर में आप अध्डा घूम रहे हो है कि क्या कर दिया तरी और बच्च्वा से मैं यही कहना चाहूंगा भाई पढ़ाई पर ध्यान दो यह सब इस इंडस्टी की बहुत प्रैक्टिस होती रहती है ऐसी आपका में काम क्या है पढ़ाई करना ऐसा नहीं हुआ कि पी डबलू ने क्लासे बंद कर दी हैं सब जगे क्लासे प्रॉपर चल रही हैं सब जगे रिवीजन हो रहा है आपक सब यहीं सब लोग चाहतें आप तुम्हारा सिलैक्षिण हो तुम्हारा काम पढ़ना ना भाईथन हॉनी वेरा में रहें पढ़ाई पाईगरो आज भी मैने जब दिन में इस लिवास अ बस तब उला ठीज क्या यह बोलाए कि तुमारा काम से पढ़ना है कि अच्छी ब्रांच मिलेगी तुम्हें अच्छे कॉलेज में जाओगे बढ़िया जॉब लगेगी तुम्हारी या कुछ अपना इस्टाइट अप कर रहे होगे आगे बढ़ो और एक बार बोलना था ताकि आप लोगों को clarity आ जाए कि सर ऐसा क्यों हो रहा है क्या हो रहा है हमें समझ में नहीं आ रहा है कई लोग अलग सर को गाली दे रहे हैं कई लोग PW को गाली दे रहे हैं कई लोग मुझे भी गाली दे रहे हम लोग बुरे हो गए वागी सब लोग तो अच्छे हो गए तो इसलिए क्लैरिटी देना जरूरी थी कि ऐसा क्यों होगा और मैं आप लोगों से फिर बोलना चाहता हूं कि अगर यह रिवल्यूशन अलग सर के हाथ में है तो उन्हीं के हाथ में रहेगा तो सुरक्षित रहेगा यह मैं बोल सकता हूं उनके हाथ में है तो सुरक्षित है को यह कोई और अपने हाथ में लेना चाहा रहा है ना यह ले ही नहीं सकता भाई किसी में क्यापिविल्यूविटी नहीं एगनी दिल और दिमाग से ना कोई इतना स्ट्रॉंग बंदा नहीं है आज तक मैंने देखा है तो उनके हाथ में रहने दो किसी और के हाथ में गया सब खतम हो जाना फिर क्यों लेना किसी का रिवलुशन अच्छा वाला चल तो रहा है यार बढ़िया इतनी कम फीस में तुम तैयारी कर पा रहे हो यार पिछले साल जो लक्ष के अरजुना के यकीन के प्राइस थे वही साल है प्लस खजाना भी और है और सब चीजें तो आपको मिल रही है ना पड़ो बदिया मजे से यार दवा के बढ़ाएंगे आपको और मेरे साथ और भी लोग हैं जो बातों में नहीं आया इनके अरे मार सर हैं सचें सर है राजवन सर हैं मैंनी मोर और वह सारी टीचर है जो यहीं खड़े हुए नहीं गया इनके साथ क्यों जाएं जब उनको यह समझ में आ गया है कि यार हम सही जगए हैं हम वह अगर मैं सच में अपना बताओ ना वह कई कंपनी जैसी होती हैं कई इंस्टिट्यूशन ऐसे होते हैं जहां पर आपना हायर अथर्टी से बात नहीं कर सकते आप फोन लगाओ कि फोन बात नहीं बात की खुछी है कि मैं अलंग सर से नमें प्रतीक सर से मैं स나 सर से डारेक्ली बद कर सकता है कोई भी यहां का यह काम कर सकता है सब के पास नंबर है सब मैसेज कर सकते हैं और मुझे नहीं लगता कि अलक्स तर किसी का रिपलाई ना देते हूं हमेशा वो आगे रहे हैं कि यार कभी भी कोई भी समस्य आगर आ गई किसी को तो सबसे पहले वही खड़े होते हैं और आप ऐसा कर रहे हूं अरे यार मतब क्या ही बोलू मैं साधी के दो दिन पहले तो आप रिजाइन कर रहे हैं उस व्यक्ति की साधी है इतनी तो सरम कर लेते हुआ है दो दिन पहले रिजाइन करके कह रहे हो कि हमको जाना है उस व्यक्ति की साधी साधी निल भी見て थी एक लेकिन सोचो वह अंदर-अंदर कितना सोच रहा होगा कि यार क्या हो गया यह कि मैंने ऐसा क्या कर दिया और एसे एक दो दिन की कहानी नहीं है यह महीनों से प्लानिंग चल रही है रिवल्यूशन लाने की अड़ा के साथ यह रिवल्यूशन आए आपका है यह तो नहीं डिजर्व करता था वह वैक्ती खुसी खुसी जाते बुके लेके जाते मिठाई खाते अपन लोग पारड़ी करते मेरे से भी बात करके नहीं गया आप मुझे तो सबसे बुरा इसी बात का लगा कि यार हम लोग साथ में थे सब बात करके चले जाते एक बार शकल से बुरा देखता हूं इतना बुरा हूं नहीं हूं है तो यार मेरा तो बस आप लोगों से यही कहना है ताजिस है यह पूरी है अड़ा तू फोर सेविन की कि मल्टिपल टाइम x एडवांस दे दिया गया है ताकि इनको लगे गी हाँ अड़ा नएकदम सही किया है पड़ाने का इडवांस तोड़ी होता है यार तोड़ने का इडवांस उता है तो आप समझ लेते है तो फाइनल स्टेट्मेंट मेरा आप लोगों के लिए यही है कि बस आप लोग पढ़ाई करो जान जोग दो एकदम और अगर सच में अलग सर्गी जरावी रेस्पेक्ट करते हो सेलेक्ट होके दिखा दो दम लगा दो एक दम अगर आप इस पीडबलू प्लेटफर्म की रेस्पेक्ट करते हो पिछले एक साल या दो साल से आप जुड़े हुए हो ना दम लगा दो एक दम और आओ रिजल्ट सेलिबरेशन में करते हैं सेलिबरेट अलग सर की आँखों में न वो दिखना चाहिए कि हां यार जो मैंने कि दिया बच्चों के लिए वह बच्चे सेलेक्ट होके आए हैं और पिछले जितने भी साल का रिजल्ट सेलिबरेशन है उसका रिकॉर्ड टूटना चाहिए इस बार इस्टेडियम बुक करना चाहिए हमें आप लोग ऐसे बता दो हमें आप लोग सेलेक्ट होके बता दो कि भाई हम तो सेलेक्ट हो गए इस्टेडियम बुक होना चाहिए जे जबरदस्त सेलेक्शन पी डबलू से लगना चाहिए अलगसर को कि हां यार मजा आ गया लगा एकदम जोर चाहिए हो चाहिए नीट हो एकदम जोर लगा दो अपना भविस सिक्यार करो अपने परिवार वालों का भविस सिक्यार करो अपने मा और बाप की आँखों में वह सक्सेस देखो लगा दो दम लगा दो एक दम दम रुकना मतब और इन सब चीजों में आप मत फशो फाइनल वीडियो था अब इसका आद मैं भी नहीं ठीक है अब जिसको जो वीडियो बनाना बनाता रहे हम लोग आप कुछ नहीं करेंगे पढ़ाएंगे एकदम मस्त ठीक है रिविजन करेंगे जोड़दार तरीके से और आप लोग आग लगा दोगे ठीक है मिलते हैं वेटा फिर तब तक के लिए ओक किवाए